तो अगर आप एक यूस करते हो शौमी का फोन या MIUI यूजर हो तो आपने ये स्टेबल रोम, बीटा रोम, चाइना डेवलपर, क्या-क्या रोम के नाम तो संके रखे होंगे आज इस वीडियो में मैं बात करूँगा एक बेसिक MIUI यूजर का यूजर गाइड क्या होता है ग्लोबल स्टेबल रोम और क्या होता है ग्लोबल बीटा रोम वीडियो को शुरू करने से पहले में आपको अदर डिफरेंस बता देना चाहता हूँ जो डेवलपर रोम है उसको वीटा रोम को अम डेवलपर रोम बी कियते हैं तो वीटा रोम को मतलब सेम रहता है जो हमारा अगर आपने ये नाम सुना है Global Stable Update जब भी आपको Xiaomi का phone purchase करते हो तो उसमें आपको ये Stable version देखने हो मिल जाए है MIUI का Stable version देखने हो मिल जाए है अब जो हमारा Stable version रहता है वो फूरा Stable रहता है आपको थोड़े बहुत bugs देखने हो मिलते है और अगर मैं अदर बात करों तो ये रहता है एक Stable Rome बनलब Global Stable Rome में आपको बहुत कम bugs देखने हो मिलते है अब चलिए अदर बात करते हैं Global Beta Rome के बारे में एक company है आपको जैसे की बता है कोई भी company जब feature लाती है तो उसकी testing होती है तो जो हमारा Global Beta Rome होता है उसी रोम में Xiaomi अपने नए-ने features की testing करता है तो एक्जंबल बात करों MIUI 10 के बारे में MIUI 10 जब launch है तो सबसे पहले आया Global Beta में सबसे पहले आया Global Developer में तो उसके बाद जब testing successfully complete होती है उसके एक से दो मैन के बाद हमको इदर Global Stable में दिखने हो मिलेगा बात करों जो normal users रहते हैं यूशरली stable home यूज करते हैं उनको beta या developer के बारे में इतना ज़्यादा पता नहीं रहता है और अगर मैं बात करों developer और beta के बारे में और अगर आपको नए-ने features experience करने हैं तो आप यूज कर सकते हैं Global Developer या Global Beta अगर आपको पता हो तो आप इदर Global Stable से Global Beta भी जा सकते हो और Global Beta से Global Stable भी जा सकते हो उस वीडियो की link discussion में देता हो कि कैसे आप Stable से बीता में जा सकते हो तो आपको Global Beta और Global Stable में तो फरक समझ में आ गया होगा अब इदर बात करते हैं China Developer और China Stable के बारे में जसी कि आपको बता है Xiaomi एक Chinese Company है जो चाइना रहता है Global जो रहता है वो सारे World में जितने भी Xiaomi phones लांच हो है वो ग्लोबल रोम पे रन करते हैं और बात करूँ चाइना रोम के बारे में चैनीज पीपल के लिए एक् latest लिए चैनीज रोम है जिसको अब इHDर China Rome कैते हैं में आपको चैना रोम में भी आपको आदे चैना सेबलर इखने को मिल जाती है अब आपको पता अन्फेल के बारे में इसपाट है अब भी मुझे लगता है कि आपको एक basic understanding हो चुकी है रोंग की, अगर आप एक Xiaomi phone यूज करते हो तो आपको बता देना चाहिए अगर आपको कोई भी doctor तो आप मुझे कम message में बता सकते हो Instagram बेज एंडरल रश को follow करो तो मिलता हो मैं आपसे अगले वीडियो में अगर आपको बता है